केरल के एक कॉलेज की मैगजीन में महा भारत के पांडों की मा कुंती पर एक कभिता छपी है जिसे लेकर अब बिबाद खड़ा हो गया है और हिंदू संगठन इसको लेकर बवाल काट रहे हैं इस कभिता में कुंती के बारे में बिबादास्पत बातें कहीं गई हैं दरसल मंजेरी के NSS कॉलेज की मैगजीन में एक छात्र ने पांच लाइन की कभिता लिखी है जिसमें कथित तोर पर कुंती की पवित्रता पर सवाल उठाया गया है और कहा गया है कि इस टॉपिक को लेकर टीवी चैनल्स पर डिवेट क्यों नहीं होते मैगजीन प्रकासित होने के बाद दच्छड पंती संगठन हिंदू एक किवेदी ने कभिता की आलोचना करते हुए इसे हिंदू समुदाय को ठेज पहुचाने वाला करार दिया है हिंदू संगठन के बवाल के बाद कॉलेज प्रिंसिपल ने इस पर सफाई भी दी है प्रिंसिपल आजाद मलातिल ने कहा कि इस कभिता को प्रकासित करने का मकसद किसी की भावना को ठेज पहुचाना नहीं है अगर ऐसा है तो हम माफी मांगते हैं इस मैगजीन का प्रकासन अभी कुछ दिन पहले ही हुआ है और इसकी प्रतियों को बांटने पर रोक लगा दी गई है वहीं अभी इसी सबता केरल के ब्रेनन कॉलेज की मैगजीन में एक कैरिकेचर छपा जिसमें राष्टगान के समय कपल को सेक्स करते दिखाया गया है इस मामले में पुलिस ने 13 लोगों के खिलाफ केस दर्च किया है जो कॉलेज मैगजीन की कमिटी में थे